क्या hip replacement surgery बहुत painful होती है? क्या patients को surgery के दौरान या surgery के बाद दर्द महसूस होता है? या इतना दर्द होता है जो कि बरदाश नहीं होता? आज के इस वीडियो में मैं आपको जवाब दूँगा इसी question का Hello friends, मेरा नाह मैं Dr. Pankaj Vailacha और मैं दिल्ली में एक hip and knee replacement surgeon हूँ और मैं अपने वीडियो के जरीए उन patients को जिनको hip arthritis का problem है उनको educate करने की कोशिश करता हूँ ताकि वो अपने लिए सही decision ले सके चलिए उननेस सालों में हम तीन हजार से भी जादा hip or knee problem के patients का इलाज कर चुके हैं और वो successfully अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस जा चुके हैं फ्रेंट्स जब भी कोई surgery होती है तो हमें इस चीज के लिए अपने आपको मानसी दूप से तयार करना चाहिए कि थोड़ा बहुत दर्द तो होगा लेकिन advanced techniques के चलते modern techniques को use करते हुए इस समय पेशेंट्स को बहुत कम दर्द महसूस होता है आम तोर पे हमने देखा है कि पेशेंट्स की जब हम surgery करते हैं और अगर हम उसको advanced technique से करें पेशेंट्स की muscles को minimum damage करें अगर आपको जो cut लगाया जाता है वो बहुत बड़ा ना हो बहुत छोटा भी होना ज़रूरी नहीं है अगर बहुत छोटे cut के जरीया operation किया जाता है तो अंदर muscles को damage जादा होता है तो एक average size का incision होना चाहिए या cut होना चाहिए लेकिन आपकी अंदर की mass patient को save किया जाना चाहिए उनको minimum damage किया जाना चाहिए और जो भी mass patient को cut की जाती है उनको वापिस उनकी जगा पे repair करना चाहिए ऐसा करने से patients को hip की feeling भी natural आती है और उनको operation के बाद दर्द भी कम होता है ये तो हुआ modern technique यानि कि जब modern technique यूज़ करते हैं तो patients को दर्द कम होता है नंबर दो पे आता है कि आपकी leg length कितनी है इसका मतलब है कि अगर आपकी time operation के बाद बहुत लंबी हो गई है तो आप ज़ादा दर्द मैसूस करेंगे क्योंकि mass patient में जरूर से ज़ादा खिचाव आ जाता है और उस खिचाव के चलते patient को hip को move करने में तकलीफ होती है खड़े होने में तकलीफ होती है विस्तर में करवट लेने में तकलीफ होती है और दर्द ज़ादा होता है तो जब हम आपके hip को balance करते हैं आपकी legs को बराबर रखते हैं यानि कि आपकी दोनों टांगों की लंबाई equal हो जाती है तो patients को इतना दर्द महसूस नहीं होता रादर उनको अच्छा महसूस होता है क्योंकि जो अंदर आपका hip का जोड खराब हो गया था उसको अब नई joint से replace किया जा चुका है जो आपका kula पहले अड़ता था फस्ता था आपकी जो movements यानि की rotations यानि की आपकी टांग को घुमाना जो वो restricted था आपकी टांग का खुलना अगर वो restricted था तो यह सारी movements operation के immediately बाद ease out हो जाती है काफी relax हो जाती है तो उससे भी patient का दर्द कम होता और होसला बढ़ता है कि देखो जो problem मुझे operation से पहले थी वो अब नहीं है हाँ operation की जगा पे खिचाब, थोड़ा सा भारीपन या खासतोर भी operation वाले दिन जब spinal anesthesia यानि की जो कमर में injection लगाते हैं उसका असर दिरे दिरे खतम होता है तो पेशेंट्स operation वाले दिन थोड़ा दर्द भी महसूस कर सकते हैं लेकिन वो दवाईयों से अराम से मैनेज किया जा सकता है और operation के अगले दिन से pain decrease होना शुरू होता है पेशेंट को confidence आना शुरू होता है और जब वो पहली बार उठके चलते हैं तब उन्हें पता लगता है कि हाँ मैं पहले से बहतर महसूस कर रहा हूं चलने में तो ये लेके आता हमें तीसरे point पे जिसका मतलब है कि अगर आपकी bone quality अच्छी है और आपका implant अच्छा use किया गया है और उसको perfect position में डाला गया है तो भी आप अपने फूले को लेके बहुत free महसूस करते हैं और ऐसे patients को हम पूरा वजन डालके चलने के लिए encourage करते हैं अगर आप operation के अगले ही दिन चाहे walker support से या चढ़ी के support से पूरा वजन डालके चलते हैं उस पैर पे तो उससे बहुत confidence मिलता है उससे patient को लगता है कि हाँ मैं recover हो रहा हूँ और जो यह feeling होती है जो एक positivity होती है यह भी patient की दर्द की feeling को और कम कर देती है यानि कि एक अच्छी technique से की हुई surgery एक अच्छा implant यूज करके की गई surgery और अगर आपकी tango को बराबर कर दिया जाए और अच्छी से balancing कर दी जाए तो pain बहुत कम होता है in fact patients हमें अकसर यह बताते हैं पहले या दूसरे दिन कि sir इतना दर्द नहीं है थोड़ा खिचाव है वह भी खास तोर पर करवट वगरा लेने में मैसूस होता है पर पहले से बहुत रिलीव ढूमेंट और मुझे ऐसा दर्द नहीं है कि मुझे रात को नीजना आए या मुझे परिशानी नहीं और friends अब हम आते हैं फोर्थ पॉइंट पर कि जब हम आपका operation करते हैं उस दौरान जिन muscles को retract किया जाता है जिन muscles को थोड़ा कट किया जाता है जिन muscles को खीचा जाता है उनके अंदर एक special दवाई का injection लगाया जाता है जिसका असर की 24 से 48 घंटे तक रहता है और पहला और दूसरा दिन अकसर हम patients को pain management बहुत अच्छे से करते हैं क्योंकि दूसरे तीसरे दिन से तो दर्थ automatically कम होने लग जाता है तो उस injection के लगने से भी patients को आसपास के एरिया में काफी आराम रहता है और वो पहले एक दो दिन उस दर्थ को महसूस नहीं करते हैं जो कि patients को हो सकता है अगर वो injection ना लगाए जाए तो यह होती है हमारी fourth technique जिससे कि हम modern hip replacement surgery में patient के pain को ना के बरावर रखते हैं patient के pain को bearable range में रखते हैं patient के pain को उस range में रखते हैं जिसमें कि वो आराम से बरदाश्ट कर सकते हैं अपना काम कर सकते हैं करवट ले सकते हैं करवट लेकर सो सकते हैं पैट के खाना का सकते हैं और उठके चल सकते हैं खुद से washroom जा सकते हैं और फ्रेंट्स पांचवा पॉइंट है कि जब हम hip replacement surgery आपकी खतम करते हैं तो जो tissues आपके cut किये गए उनको वापिस उसी जगा पे repair किया जाता है जहां से उनको cut किया गया और यही नहीं आज कल हम अपने 90% मरीजों का operation stitchless तरीके से करते हैं यानि कि बिना टाका लेके करते हैं यानि कि जब आपकी skin को close किया जाता है आपके operation को बंद किया जाता है तो उसके उपर टाके नहीं लगाए जाते या फिर कहा जाए तो गुलने वाले टाके लगाए जाते हैं उनकों कि बाद में remove करने की ज़रूरत नहीं पड़ती बहुत से patients हमें कहते हैं कि सर जहां टाके लगे होना वा खिचाव जादा महसूस होता है अकसर patients अपने मन में सोचते हैं कि जब टाके निकल जाएंगे तो दर्द में आराम हो जाएगा क्योंकि टाकों के सूखने से खिचाव जादा महसूस होता है तो हम अपने 90% patients को गुलने वाले stitches लगाते हैं कि skin के बाहर नहीं होते और उनको remove नहीं करना पड़ता ऐसा उन patients के लिए और भी जादा useful होता है जो कि दूर दराज इलाकों से हमारे पस आते हैं गावों से आते हैं या इंटीरियर से आते हैं जहां पर उनको एक अच्छी medical सुविधा नहीं होती तो वहां पर उनको एक डॉक्टर नहीं ढूणना पड़ता जो कि उनके टाके निकाल दे हम उनको dressings यहां से दे के भेजते हैं उनको समझा के उनको इस चीज में educate करके भेजते हैं कि कोई भी local doctor जो है वो कैसे आपकी dressing आसानी से कर सकता है 14 दिन के बाद अगर उसकी जरूरत पड़ेगी हम अपने patients को ready made dressing दे के भेजते हैं जो कि patients वहां इस्तमाल कर सकते हैं अपने एक local doctor से संपर करके हम patients को एक video बना के देते हैं जिसमें हम उन्हें सिखाते हैं कि कैसे ही dressing की जानी चाहिए जो कि वह अपने doctor के साथ share कर सकते हैं और वो doctor उनके लिए dressing एक अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो friends इस video में आपने जाने 5 ऐसे point model hip replacement surgery के बारे में जिससे की patients को बहुत कम दर्द होता है और उनकी recovery बहुत fast होती तो friends I hope ये video आपको useful लगा होगा आप ये video उन लोगों से जरूर share कीजिए जिनका या तो hip replacement हुआ है या होना है ताकि वो इस बारे में जानकार ही प्राप्त कर सके हैं और यही नहीं अगर कोई और question आप हमसे पूछना चाहते हैं hip replacement के बारे में तो comment section में जरूर पूछिए मुझे बहुत खुशी होगी उस question का जवाब देने में I will see you in the next video